नमस्कार, स्वागत है आपका दूरदर्शन की खास पेशकश सरोकार में। आपके साथ मैं हूँ हर्ष त्यागी। आज 4 मार्च है और 4 मार्च को पूरा देश राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाता है। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाने का उद्देश्य सुरक्षा के साथ साथ पर्यावरण और स्वास्थ्य संबंधी आंदोलन के प्रति जागरूक करना होता है। इसे मनाने का एक और अन्य उद्देश्य भी है, जहाँ पर विभिन्न औद्योगिक क्षेत्र में सुरक्षा के लिहाज से सार्वजनिक भागीदारी को प्रोत्साहित करना है। आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि कैसे UTTARAKHAND में नेशनल सेफ्टी काउंसिल काम करता है, कैसे इसे बेहतर किया जा सकता है और किस-किस तरह के कार्यक्रम UTTARAKHAND में नेशनल सेफ्टी काउंसिल द्वारा चलाए जा रहे हैं। चर्चा के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, उनसे आपका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ आर के सिंह जी हैं, उपनिदेशक हैं कारखाना श्रम विभाग के और national safety council UTTARAKHAND chapter के चेयरमैन हैं। बहुत स्वागत है आपका। और हमारे साथ डॉक्टर आर के शर्मा हैं, जो सेक्रेटरी हैं national safety council UTTARAKHAND chapter के। बहुत स्वागत है आपका भी। शुरुआत आर के सिंह साहब आपसे ही करना चाहूंगा कि आज राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस है, पूरा देश इसे मना रहा है। इसे मनाने की जरूरत हमें क्यों पड़ी, कब से इसकी शुरुआत हुई और क्या-क्या इसमें बेहतरी के लिए सोचा जाता है?
देश में जब तरह तरह की विभिन्न जगह दुर्घटनाएँ होने लगी, खास करके औद्योगिक दुर्घटनाएँ होने लगी, तो भारत सरकार ने सोचा कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जिस पे जो जो भी दुर्घटना हो रही है उससे पहले हम एक अवेयरनेस करें जिससे लोग सुरक्षा के प्रति जागरूक हों। उसके लिए भारत सरकार की तरफ से पहल करते हुए एक राष्ट्रीय जो नेशनल सेफ्टी काउंसिल है उसकी स्थापना की गई और इसकी स्थापना 4 मार्च 1966 को हुई। उसी स्थापना दिवस के लिए हम लोग ये सेफ्टी डे के रूप में मनाते हैं और इसके अंतर्गत विभिन्न जितने भी हमारे औद्योगिक घराने हैं वो अपने सुरक्षा संबंधी कार्यक्रम इस दिन आयोजित करते हैं ताकि जन जागरण हो सके, सुरक्षा के प्रति लोग जागरूक हो सके।
डॉक्टर आर के शर्मा साहब, अगर बात करें राष्ट्रीय स्तर पर कार्यक्रम की, तो किस-किस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन राष्ट्रीय स्तर पर किया जाता है लोगों को जागरूक करने के लिए?
इसमें राष्ट्रीय स्तर पर क्या है कि हम लोग सोसाइटी के पार्ट हैं, इंडस्ट्रीज़ भी उसी सोसाइटी की पार्ट हैं। इंडस्ट्री में जो कामगार होते हैं वो अपनी फैमिली के लिए दायित्व उनका रहता है और सबसे बड़ा जो अचीवमेंट होता है कि जो आदमी जाता है काम करने निकलता है वो सुरक्षित वापस घर शाम को भी आए। तो इसको करने के लिए कि कैसे सुरक्षित रहें हमारे कामगार, उसके लिए तरह तरह के कैंपेन चलाए जाते हैं नेशनल लेवल पे। एसोसिएशंस जो होती हैं, इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस, इंडस्ट्रीज़ अपने अपने यहाँ पूरे कैंपेन करते हैं जिसके अंदर उनके कामगार, उनकी फैमिलीज़ को का भी पार्टिसिपेशन होता है।
जी।
तरह तरह का मोटिवेशनल प्रोग्राम होते हैं जिससे सबकी भागीदारी हो, क्योंकि सुरक्षा में क्या है, जब तक हर आदमी अपने को उसका पार्ट नहीं समझेगा रो, रोज काम करने में, जब तक वो चीज़ें पॉपुलेट नहीं होती। जैसे स्पेशली अगर आप देखते हैं चार मार्च को, जो हर इंडस्ट्री में, हर इंडस्ट्री में तरह तरह के प्रोग्राम होते हैं, जैसे कार्टून कंपटीशन है, सेफ्टी पे कार्टून, देन आपका एसेज, निबंध प्रतियोगिताएँ होती हैं, आपके स्लोगन्स कंपटीशन होता है, देन डिफरेंट टाइप के प्रैक्टिकल कंपटीशंस होते हैं, अवेयरनेस होती है, एग्जीबिशंस होती हैं, सेफ्टी के सिस्टम्स के जो इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं उनके बारे में बताया जाता है। जैसा कि अभी आप देखेंगे इस बार भी फोर्थ मार्च का जो आपका जो हेडिंग दिया गया है, उसका हेडिंग का आप देखेंगे जो इस पे है उसमें क्या है, आपका जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उसको कैसे और यूज़ किया जाए जिससे कि हमारी अपनी सेफ्टी, हमारे देश में जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका प्रोग्रेस कैसे हो with safety, health and environment friendly तरीके से।
आर के सिंह साहब, अगर नेशनल सेफ्टी काउंसिल की बात करें, नेशनल सेफ्टी काउंसिल क्या है, कब इसका गठन हुआ और UTTARAKHAND में ये कब से काम कर रहा है, इसका काम करने का तरीका क्या है?
जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इसका गठन 4 मार्च 1966 को हुआ था राष्ट्रीय स्तर पर।
जी।
उसके बाद इसका थोड़ा सा एक्सपेंशन हुआ, जितने भी राज्य हैं उन राज्य में इनका अलग-अलग चैप्टर बना जो कि एक केंद्रीय नेतृत्व के रूप में काम करता है। जो केंद्रीय हमारा नेशनल सेफ्टी काउंसिल है उसके अध्यक्ष होते हैं, तो इसमें इंडस्ट्रीज़ के मेंबर होते हैं, कुछ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के भी लोग होते हैं। UTTARAKHAND में जो नेशनल सेफ्टी काउंसिल का चैप्टर बना UTTARAKHAND राज्य की स्थापना के बाद बना, 2001 में यहाँ पे बना। चूँकि उत्तर UTTARAKHAND का जो श्रम विभाग है वो कारखानों में श्रमिकों की सुरक्षा के लिए काम करता है, तो इसका नेशनल सेफ्टी काउंसिल जो है प्रत्येक प्रदेश में श्रम विभाग या जो भी संबंधित विभाग होता है जो कर्मकारों की सुरक्षा के प्रति दायित्व रखता है उसके साथ ये मिलके काम करता है।
जी।
तो यहाँ पर जब इसका गठन हुआ तो यहाँ प्रदेश में अध्यक्ष के रूप में, चूँकि कारखाना प्रभाग ही इसका मेन था, तो उनके जो उपनिदेशक थे उनको अध्यक्ष बनाया गया तथा बाकी इनके जो सदस्य हैं सब इंडस्ट्रीज़ के ही लोग होते हैं। जैसे डॉक्टर आर के शर्मा जो है ये इंडियन ग्लाइकोल लिमिटेड काशीपुर में कार्यरत हैं, सेफ्टी हेड हैं और ये सुरक्षा के लिए काम करते हैं। इसी तरह से हमारे विभिन्न पदाधिकारी सभी अलग-अलग इंडस्ट्रीज से होते हैं। समय-समय पर इनकी बैठकें होती हैं, समय-समय पर हम लोग सेमिनार वगैरह आयोजित करते हैं तथा कभी-कभी हम लोग सेफ्टी ऑडिट का भी कार्यक्रम करते हैं। विभिन्न कारखानों के द्वार के लोगों से मिलके जो सेफ्टी ऑफिसर्स होते हैं उनके साथ मिलके कर्मकारों को सुरक्षा के प्रति दायित्व के लिए तथा उनके परिवारों को सुरक्षा के लिए जागरूक रखने के लिए समय-समय पर हम लोग कार्य करते हैं।
जी।
श्रम विभाग इसमें लगातार भागीदारी करके इसमें मदद करता है नेशनल सेफ्टी काउंसिल की।
डॉक्टर साहब, अगर इंडस्ट्री की बात करें तो इंडस्ट्री कैसे काम करती है, नेशनल सेफ्टी काउंसिल के साथ इंडस्ट्री कैसे आए, इंडस्ट्री को कैसे जागरूक किया जाए कि वो सार्वजनिक भागीदारी में आगे आए, उसके लिए क्या कुछ काम नेशनल सेफ्टी काउंसिल करती है?
इसमें नेशनल सेफ्टी काउंसिल की भागीदारी ये है कि जो भी इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो उसके नेशनल सेफ्टी काउंसिल के मेंबर्स बनते हैं। तो एक तो हम लोगों का जो दायित्व होता है कि हम कितने से ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ को, क्योंकि ऑर्गेनाइज सेक्टर की इंडस्ट्रीज़ तो आराम से हो जाती हैं, बट जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर होते हैं, एमएसएमईज होते हैं, जो छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज़ होते हैं, तो उनको भी कैसे और जोड़ें, क्योंकि जितना हम ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ को जोड़ेंगे उतना ही अवेयरनेस आपका लोगों के अंदर आता है। और उससे क्या होता है कि जो नेशनल सेफ्टी काउंसिल का जो जब हम मेंबरशिप लेते हैं तो बहुत सी चीज़ें आपको आपके पास अपने आप आती रहती हैं। जैसे इनके पब्लिकेशंस होते हैं, एक क्रॉनिकल होता है, इनका जो मंथली क्वार्टरली क्रॉनिकल आता है जिसके अंदर पूरी न्यूज़ होती हैं, मंथली न्यूज़ लेटर निकलता है। Then इनके पॉकेट गाइड्स बनाते हैं अलग-अलग चैप्टर्स पे, अलग-अलग सब्जेक्ट्स पे। जैसे फॉर एग्जांपल जनरल अवेयरनेस के लिए फायर को कैसे आप फायर से बचेंगे, आपका रोड पे जा रहे हैं, बसेस में जा रहे हैं, तो बसेस में अगर कुछ हो जाता है तो क्या करना चाहिए। तो इस इस टाइप के जो सब्जेक्ट्स हैं छोटे-छोटे, जो जो कि हमारे वर्कफोर्स के लिए भी और जनरल पब्लिक के लिए भी बहुत ही ज़रूरी हैं, उसके वो पैम्फलेट्स निकाल के इस इस ओकेज़न पे उसका पब्लिसिटी की जाती है और सर्कुलेशन किया जाता है।
आर के सिंह साहब, श्रम विभाग सुरक्षा को लेकर कैसे काम करता है? क्योंकि अगर कोऑर्डिनेशन की बात करें तो कोऑर्डिनेशन एक बड़ी समस्या बन जाता है जब भी किसी काम को किया जाता है, तो श्रम विभाग कैसे कोऑर्डिनेशन करता है इस तरह से मदद करने में?
एक्चुअली श्रम विभाग का बेसिक काम जो होता है कि कारखाने जितने भी हमारे यहाँ कारखाना अधिनियम के अंतर्गत पंजीकृत होते हैं, उसमें हम लोग ये देखते हैं कि कौन से कारखाने में क्या बन रहा है, उसमें कौन-कौन से केमिकल्स यूज़ कर होते हैं और वो किस तरीके से कर्मकारों के लिए साथ-साथ बाहर जो है फैक्ट्री के आसपास के लोगों के लिए किस प्रकार वो हानिकारक होते हैं और उनको किस तरीके से सुरक्षित उपयोग करके कारखाने में भी सुरक्षा बनी रहे तथा आउटसाइड भी हमारी सुरक्षा बनी रहे। इस तरीके से एक तरीके से हम लोग टेक्निकल सपोर्ट देते हैं। हमारे पास उत्तराखंड में जितने भी कारखाने हैं उनकी पूरी सूची होती है, उसमें कौन-कौन से केमिकल्स हैं, उनके बाई प्रोडक्ट क्या हैं, उनका फाइनल प्रोडक्ट क्या है, उनका संचालन कैसे कर रहे हैं, उनका भंडारण कैसे कर रहे हैं, उनके लिए कौन-कौन से अधिनियम लागू होते हैं, कौन-कौन से सुरक्षा मानक हैं, उन सब का हम लोग उन सबको बताते हैं। अभी आपने देखा होगा हमारी सरकार भी सुरक्षा के प्रति, कामगारों की सुरक्षा के साथ-साथ बाहर के लोगों के लिए भी बहुत ही जागरूक है। अभी कुछ दिनों पहले नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट के तहत हम लोगों ने एक रिहर्सल किया था जिसको मॉक ड्रिल कहा गया था कि अगर कोई दुर्घटना किसी उत्तराखंड उत्तराखंड जो राज्य है एक भूकंप के कवरेज के अंतर्गत आता, अगर किसी बड़े भूकंप के कारण इंडस्ट्रीज में केमिकल का रिसाव हो जाए उससे हम किस प्रकार से बचेंगे, उसका हम लोगों ने चार जिलों में एक साथ रिहर्सल किया था अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ में। उसमें पुलिस प्रशासन भी था, मेडिकल भी था, जिला प्रशासन भी था, खाद्य विभाग भी था, आपका ट्रैफिक कंट्रोल भी था, इस तरीके से किया था। मेन उद्देश्य हमारा रहता है श्रम विभाग का, क्योंकि एक तकनीकी विभाग है और हमारे पास पूरे डेटा रहते हैं कि कहाँ पर क्या है। उस चीज़ को हम तत्काल उसको देते हैं और नेशनल सेफ्टी काउंसिल को हम ये बताते हैं कि भाई यहाँ पे इस तरह की अगर हम लोग सेमिनार करें, इस तरह का अवेयरनेस करें कि जिसकी वजह से यहाँ पे लोग कामकार जो वर्कर हैं वो भी सुरक्षित रहें, उनका परिवार सुरक्षित रहे। इस तरीके से हम नेशनल सेफ्टी काउंसिल को समय समय पर बताते रहते हैं और उनकी मदद से कार्यक्रम आयोजित करते रहते हैं।
कई बार देखा जाता है कि इंडस्ट्री में बड़ा हादसा हो जाता है, उसके पीछे क्या वजह मानते हैं? क्या जागरूकता की कमी है?
देखिए, दुर्घटना को सब होने से पहले ही रोकना एक सबसे अच्छा उपाय है, लेकिन अगर कोई दुर्घटना घटित हो जाती है तो हमारी तैयारी इस तरीके से हो कि उसकी वजह से कम से कम जनहानि हो, धनहानि हो।
जी।
क्योंकि देखिए, कहीं पर भी कोई भी चीज़ बनेगी तो उसका हमेशा प्लस पॉइंट भी है, माइनस पॉइंट भी है। आप एक एग्जांपल के तौर पे एक बिजली को ही देख लें, बिना बिजली के आजकल कुछ नहीं हो सकता, लेकिन हजार्ड्स क्या है, ये करंट भी मारती है, कई बार चिपक भी जाता है, लेकिन हमको सुरक्षा के उपाय हमेशा अपनाने चाहिए। तो हमारी कोशिश ये रहती है कि हम सुरक्षा के उपाय माने, इसके लिए कारखानों में हर छः महीने में एक मॉक ड्रिल होता है, रिहर्सल होता है, आसपास की फैक्ट्री सब एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, जो मदद के लिए तैयार होती हैं, उनका अपना एक सिस्टम होता है, अपना एक टेक्निकल स्टाफ होता है। अगर फैक्ट्री के अंदर उसको कंट्रोल नहीं करते तो फिर जिला प्रशासन की मदद से उसको करते हैं और बाहर से भी अगर एक्सपर्टीज़ चाहिए वो हम लोग लेते हैं। आजकल हमारे प्रदेश में एसडीआरएफ भी है, एनडीआरएफ भी है और इस क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा काम हुआ है। अब लोग सुरक्षित रहते हुए अच्छी-अच्छी चीज़ों को अपनाते हैं और सुरक्षा सुरक्षित रहते हैं।
डॉक्टर आर के शर्मा साहब, जागरूकता की हम बात कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि जागरूकता जो है उसका अभाव लोगों में कहीं ना कहीं है और इसके लिए खुद लोगों को आगे आना पड़ेगा, तभी जाकर जो जागरूकता का अभाव है वो दूर हो सकता है?
आपने बिल्कुल सही कहा, जागरूकता क्या है, हमारा एक बार का प्रोसेस नहीं होता। जागरूकता क्या है, कंटिन्यूअल एफर्ट्स चाहिए। तो किसी डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ये एफर्ट्स करे जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे स्कूल्स हैं, स्कूल में बच्चे जो एजुकेशन करते हैं, जो प्राइमरी एजुकेशन है, उसके अंदर पार्टिसिपेशन होता है, वहाँ पर भी बहुत से कैंपेन चलाए जाते हैं, जाके उनको अवेयरनेस करते हैं, क्योंकि वो जो एज होती है वहाँ पर जो आप कल्चर डालते हैं, जो आप उसको बेसिक्स देते हैं, वो हमारी नेक्स्ट जनरेशन के लिए हमेशा के लिए वो एक फिक्स हो जाता है। तो हमारी ये डिफरेंट टाइप के अप्रोच है कि अवेयरनेस को हमें कैसे सस्टेन करना है, बेटरमेंट के लिए कहाँ कहाँ हमें अटैक करना है, और इन इंडस्ट्रीज़ कामगारों के लिए जैसे ये प्लेटफॉर्म है नेशनल सेफ्टी काउंसिल, इसका एम ही यही है कि हमें ये कैसे सर्विसेज दे, एक्सपर्टाइज दे, जिससे कि कामगार और उनकी फैमिलीज़ के को हमेशा हेल्दियर, सेफर और एनवायरनमेंट फ्रेंडली एटमॉस्फेयर में रखा जा सके।
बिल्कुल, और काउंसिल की अगर हम बात करें तो काउंसिल डोमेस्टिक और रोड सेफ्टी और इंडस्ट्री में काम करती है।
किस तरह के कार्यक्रम और चलाने की ज़रूरत है? अभी आपको लगता है, क्योंकि आप एक लंबे वक्त से इसके साथ जुड़े हुए हैं, लगातार काम करते आ रहे हैं, अभी आपको क्या लगता है कि और बेहतरी हो सकती है?
जैसे आपने आज हम ये प्रोग्राम में हैं, आपने हम लोगों को बुलाया एक जनरल डिस्कशन करने के लिए, इससे अच्छा एग्जाम्पल कोई नहीं होगा जहाँ पर मीडिया का बहुत बड़ा रोल होता है, जहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पे क्या होता है कि आपके एक एट लार्ज लोग जो हैं एसोसिएट होते हैं, वो समझते हैं, सीखते हैं, क्योंकि एक चिंगारी बहुत ज़रूरी है। किसी चीज़ को समझ लीजिए कि एक आदमी के अंदर एक मन में एक कारण आना चाहिए कि ये क्या है, तो उसको दिखाने के लिए, वो शुरुआत करने के लिए कहीं ना कहीं कोई प्लेटफॉर्म होना चाहिए। तो उसके लिए जैसे न्यूज़पेपर्स में है आपका टाइम टू टाइम डिबेट्स होनी चाहिए। स्कूल लेवल पे, जैसे मैंने कहा, स्कूल लेवल पे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। स्कूल्स लेवल पे डिबेट है, कंपटीशंस हैं, उनके जैसे डिफरेंट टाइप के ऑफ कार्टून कंपटीशन, ऐसे कंपटीशन कोई बच्चों को उसमें इन्वॉल्वमेंट में एंजॉय करते हैं and they will also learn. ऐसे ही मीडिया के थ्रू आपका फैमिली मेम्बर्स के लिए तो उनको अवेयरनेस आती है। जैसे आपने देखा होगा बहुत सी इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे गैस इंडस्ट्री है, जैसे एलपीजी आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, ये सब हैं, उनके कैंपेन्स चलते हैं। क्यों चलते हैं? क्योंकि वो हैजार्ड, जैसे सिंह साहब ने बताया कि आपका केमिकल हैजार्ड हैजार्ड है, हैजार्डस है। तो सबसे पहले ये समझना है कि हम ये समझना है कि क्या हैजार्डस है। तो एलपीजी हम घर में बहुत फ्रेंडली यूज़ करते हैं, बहुत फ्रेंडली यूज़ करते हैं, बट कभी-कभी हम पेपर में देखते हैं सुबह उठ के कि एक एक्सप्लोजन हुआ और फैमिली के चार मेंबर जो हैं जल गए या ख़त्म हो गए। बट अगर उस समय हम सीरियस होते हैं, उस समय सीरियस होते भी ये हुआ क्यों, उसके बाद हम कैंटीन में, उस अपने किचन में जाते हैं और वहाँ पर उन चीज़ों को देखते हैं जो कारण वहाँ से इंडिकेशन आए। कभी-कभी क्या होता है, न्यूज़ में सिर्फ ये होता है कि वहाँ एक्सप्लोजन हुआ, बट उसके बाद उसके बारे में प्रिवेंशन क्या करना है, दूसरे लोगों को क्या मैसेज है, उसकी कमी रहती है। तो उसको कैसे बढ़ाना है, इस पर हमें थोड़ा सा आगे ध्यान देना है। जैसे सिंपल एग्जाम्पल एलपीजी का है, उसकी गैस लाइन होती है, वो रबड़ की होती है, उसके आसपास आप बहुत सी चीज़ें रहते हैं, आपके कॉकरोच होते हैं, कीट पतंगे होते हैं, उनसे भी ख़राब हो जाता है। उसका एक लाइफ होता है कि इतने लाइफ के बाद चेंज होना है। उसका जो रेगुलेटर होता है वो सर्टिफाइड बीआईएस स्टैंडर्ड होता है, वो सेफ्टी के लिए है। तो ये सब छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बट हम रूटीन में क्या होता है, हम लोग इस चीज़ को हम एक रूटीन में लेके हम इसको अवॉइड कर लेते हैं कि अरे ये चल रहा है, चल रहा है। जैसे आपने बताया इलेक्ट्रिसिटी है, बहुत सिंपल है, हमने कुछ भी कर लिया, नेकेड वायर लिया, लगा दिया, क्योंकि हमें पता है कुछ नहीं होगा, हम लगा देंगे, स्पार्क होगा, दूर से पकड़ के लगा दिया। बट कभी-कभी वो फायर का कॉज बन जाता है। जब फायर हो जाता है तब हम रियलाइज़ करते हैं कि हमने कुछ गलत किया। तो उसको दूसरों से सीखने के, उसको रोकना कैसे है, अपने एक्सपीरियंस को समझ के उसको आगे कैसे रोकना है और कैसे इंप्रूव करना है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अभी समय की।
प्रिवेंटिव।
आर के सिंह साहब, आपको क्या लगता है कि और क्या कुछ बेहतर किया जाए, क्योंकि एक लंबे वक्त से आप भी इससे जुड़े हुए हैं, सर ने बहुत सारी चीज़ें रखी हैं, आपको क्या लगता है कि इन इन चीज़ों पर और काम हो तो लोग और जागरूक हो सकते हैं और ज़्यादा चीज़ों को रोका जा सकता है?
देखिए, जैसे आप कहते हैं कि साहब दुर्घटना, दुर्घटना ज़रूरी नहीं है कि किसी इंडस्ट्री में हो, दुर्घटना कहीं पे भी हो सकती है।
जी।
सुरक्षा के जो मानक हैं वो हमारे घर से शुरू होते हैं।
अगर हम घर में सारे सुरक्षित कारण रखें, सारे अपने बच्चों को, फैमिली को अवेयर रखें कि, कि घर में कोई भी चीज़ है उससे क्या हमारा हैजार्ड्स है, हम उसको कैसे अपनाएं, हम घर से बाहर निकलें, अगर मोटरसाइकिल से हैं तो हम हेलमेट लगा के चलें, कार में जा रहे हैं तो सीट बेल्ट लगा के चलें, कारखाने में जब हम पहुँचे तो सेफ्टी शूज़ पहुँच पहन के चलें, हम ग्लव्स पहने, चश्मा लगाएं। एक बहुत सी छोटी छोटी चीज़ है, तो इसके लिए एक कल्चर डेवलप करने की ज़रूरत होती है। जिस आदमी के अंदर ये कल्चर डेवलप हो जाता है तो वो अपने को तो सुरक्षित रखता है, साथ-साथ अपने आसपास का जितना भी एटमॉस्फेयर है उनको भी वो जागरूक करता है एक जिम्मेदार नागरिक के तरीके से। अगर कोई व्यक्ति है, वो मान लीजिए स्कूटर पर जा रहा है, मोटरसाइकिल पर जा रहा है, उसमें हेलमेट नहीं लगाया, तो अगर वो उसको हम टोकते हैं तो ये एक हमारा एग्जाम्पल होता है कि हम उसको शिक्षित कर रहे हैं।
जी।
तो इसलिए इस समाज में सभी की जिम्मेदारी है कि सुरक्षा के प्रति सबको जागरूक रखे और अपना दायित्व समझे। इस प्रदेश में हमारी सरकार सुरक्षा के लिए बहुत जागरूक रहती है। चार मार्च को माननीय मुख्यमंत्री जी, श्रम मंत्री जी की तरफ से हमेशा आज की आपने सुबह पेपर में देखा होगा, सुरक्षा के लिए एक संदेश रहता है कि सभी लोग सुरक्षित रहें। और हमारा ये उद्देश्य रहता है कि इस प्रदेश में हम जीरो एक्सीडेंट रखें, कि किसी भी तरह का कहीं पे कोई जनहानि ना हो, क्योंकि एक जनहानि होने से कारखाने के साथ-साथ उस फैमिली और उन सबको बहुत ज़्यादा सदमा लगता है और बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो जागरूकता ही एक सुरक्षा का उपाय है।
जी। सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा के लिहाज से सरकार ने किसी भी चीज़ के लिए मानक तय किए हुए हैं कि इन मानकों पर आप काम कीजिए, सुरक्षा रहेगी। कैसे चेक कर किया जाता है, कैसे काम किया जाता है कि मानक पूरे हैं या नहीं हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें बताई गई हैं वो वहाँ पर हैं या नहीं है, उस पर कैसे काम किया जाता है?
उसके लिए हमारा जो विभाग है इसी के लिए कार्यरत रहता है। हमारे अपने किसी भी कोई भी इक्विपमेंट जो होगा उसके अपने स्टैंडर्ड होते हैं। उसके लिए हमारे विभागीय अधिकारी जगह जगह पे जाके निरीक्षण करते हैं, लोगों को अवेयरेंस अवेयरनेस देते हैं, हम लोग उसके लिए सेमिनार अरेंज करते हैं। और इसके लिए हमारा जो कारखाना अधिनियम और कारखाना नियमावली बनी है, इसमें कुछ प्राविधान भी दिए गए हैं कि अगर कारखानेदार सुरक्षा नियमों का परिपालन नहीं करेगा, पर्टिकुलर जो इक्विपमेंट दिए जाने चाहिए वो वर्कर को नहीं देगा, जिसकी वजह से कोई नुकसान होता है तो उनके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई भी की जाती है। लेकिन मैं एक बार बार यही कहना चाहूँगा कि ये कोई सही तरीका नहीं। सबसे अच्छा है कि एक हर आदमी अपनी जिम्मेदारी समझे, चाहे वो फैक्ट्री का मालिक हो चाहे कर्मचारी हो, जो मानक दिए गए हैं उन मानकों पर काम करे, सुरक्षित रहे, सुरक्षित रखे और सुरक्षा को वो अपनाए।
जी। डॉक्टर आर के शर्मा साहब, पहले घर होते थे, अब मल्टी स्टोरी बिल्डिंग हो गई है, फ्लैट्स बनने शुरू हो गए हैं, मानकों को बढ़ा दिया गया है कि आप ये कीजिए, ये कीजिए, लेकिन कई बार देखा जाता है कि हादसे हो जाते हैं। उनके लिए क्या कुछ मानक तय किए गए हैं और कैसे काम किया जाता है उन मानकों को चेक करने के लिए?
आपने ठीक बोला। आज के टाइम में हम लोग एडवांस जा रहे हैं और मल्टी स्टोरी बिल्डिंग जिसमें पचास पचास साठ साठ सेवेंटी फ्लोर्स होते हैं, तो यहाँ पर हमारे भारतवर्ष में एक कोड बनाया गया है, नेशनल बिल्डिंग कोड।
जी।
तो अभी रिवीजन हुआ है 2016 वर्जन में, तो वो वो कॉम्प्रहेंसिव कोड है जिसके अंदर बिल्डिंग जो रिक्वायरमेंट होती हैं बिल्डिंग के लिए, सेफ्टी के लिए, उसमें एक अंदर चैप्टर है, चैप्टर फोर। तो जो उसका जो पार्ट फोर है वो पूरा डिस्क्राइब करता है fire safety of buildings. For example, simple example है, हम लोग बहुत अपने अपने घरों में भी ध्यान नहीं रखते कि एक दरवाज़ा होता है बाहर निकलने के लिए, तो वो किधर खुलना चाहिए। नेचुरली आप देखोगे जब भी आदमी जाते हैं तो बाहर आउटसाइड खुलता है, बट कांस्टेंट की वजह से, जगह की वजह से कभी-कभी क्या होता है वो दरवाजे को अंदर खोला जाता है। और आप देखोगे बहुत से इंसिडेंट्स इसके गवाह हैं कि अंदर से लोग निकल नहीं पाए, क्योंकि क्या होता है वो जो एग्जिट होती है उसको ब्लॉक कर दिया जाता है, इमरजेंसी एग्जिट, उसका डायरेक्शन नहीं पता होता है, उसका कैसे वहाँ तक पहुँचना है इसकी भी कमी होती है और उल्टा हो जाता है। तो जब तक कुछ नहीं हो जाए, जब तक आप उस लाइटली उस चीज़ को हम लोग हैंडल करते रहते हैं, बट जिस समय हमें रिक्वायरमेंट है उस समय वो चीज़ ऑब्स्ट्रक्शंस बनते हैं, तो उनको कैसे करना है। Then दूसरा जो चीज़ है कि उस बिल्डिंग के मटेरियल, उस बिल्डिंग का मटेरियल कितना सपोर्ट करता है, क्योंकि आपका डिफरेंट आपके जो अर्थक्वेक जोन, जैसे सिंह साहब ने बताया कि UTTARAKHAND है, UTTARAKHAND आपका हाई अर्थक्वेक जोन में आता है, तो यहाँ का बिल्डिंग स्ट्रक्चर जो होगा वो टोटली डिफरेंट होगा, जिससे कि वो उतने अर्थक्वेक के जो झटके हैं उसको सहन कर सके, तो उसी हिसाब से उसमें डिफाइंड है। तो इसके लिए एक सेंट्रलाइज बी I S जो मानक भवन है उनका एक कॉम्प्रहेंसिव कोड है, national building code of India, तो वो, वो ही फॉलो होना चाहिए, उसको फॉलो करना चाहिए। तो उसमें डिफरेंट पार्ट हैं डिफरेंट एक्टिविटीज़ के लिए, तो उसके मटेरियल्स का है, टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शंस हैं, उसमें फायर फाइटिंग सिस्टम्स हैं। अब आपने देखो बहुत सी हाई राइज बिल्डिंग में होता है कि वहाँ पर हम इसलिए रह जाते हैं कि वहाँ तक हमारी पहुँच नहीं होती, बट अगर कंस्ट्रक्शन उसके हिसाब से करते हैं तो वो इनबिल्ट जो इनहेरेंट एक एक्टिव प्रोटेक्शन होता है, पैसिव प्रोटेक्शन होता है। एक्टिव प्रोटेक्शन वो है जो आप करोगे, जब कुछ हो जाएगा तब आप प्रिपेयर करते हो। एक है पैसिव प्रोटेक्शन जो इनहेरेंट होता है, जिसकी वजह से वो चांसेस आएंगे नहीं, अगर आएंगे तो उतना हमें नुकसान नहीं होगा। जैसे बीच में आपका क्लीन एरिया होते हैं, हाई राइज बिल्डिंग में एक फ्लोर बीच बीच में खाली रख दिया जाता है, जिससे कि लोग अगर कोई इमरजेंसी तो वहाँ कलेक्ट और वहाँ से एस्केप हो जाए। डिफरेंट टाइप के एस्केप रूट्स होते हैं, तो उसमें काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव में डिफाइंड है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपका जो बिल्डर्स हैं या जो बिल्डिंग बना रहे हैं, जो रह रहे हैं ऑक्यूपेंट, उनके भी एसोसिएशन होते हैं, तो वो लोग भी इस चीज़ों पे डिस्कस करते हैं। वहाँ पे मॉक ड्रिल चाहिए, आपको एविकेशन चाहिए, अगर कोई इमरजेंसी होती है कितने टाइम में कैसे आएंगे, ये सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखना पड़ता
आपको क्या लगता है कि जो मानक नहीं मानेगा, जो कानूनी कार्रवाई नहीं देखेगा, उसके लिए क्या कुछ प्रावधान इसमें किए गए हैं?
है। बिल्डर्स होते हैं वो उनका रिक्वायरमेंट होता है कि उनको सर्टिफिकेट लेना होता है, आर्किटेक्चर सर्टिफिकेट देता है, नो ऑब्जेक्शन एनओसी होता है, then NOC from fire services होता है। तो ये सारी चीज़ें इनबिल्ट हैं। तो उसमें बेसिकली क्या है, उसको हमें सस्टेन करना है, उसको मेंटेन करना है, वो सबसे ज़्यादा बड़ा चैलेंज होता है। तो उसमें क्या है, जितने भी ऑक्यूपेंट हैं उनका भी रोल आता है, इंडिविजुअल एज ए नागरिक, रेस्पॉन्सिबल नागरिक होते हुए हम सबका ये रोल है कि हम अपने आसपास अपना भी और अपने आसपास भी ध्यान रखें सुरक्षा का, और कितना उन चीज़ों को हम अपनी जगह पे सही पाते हैं उसका हमेशा ध्यान रखना चाहिए।
सिंह साहब, नेशनल सेफ्टी काउंसिल मुख्यतः चार क्षेत्र में काम करता है: health safety, risk assessment, safe environment और हैजार्ड इवैल्यूएशन। हेल्थ सेफ्टी की अगर बात करें तो हेल्थ सेफ्टी को लेकर किस तरह से काम किया जाता है?
देखिए, हेल्थ सेफ्टी का मतलब ये है कि जो आपकी वर्क प्लेस है वो आपके लिए कितना सेफ है और आपकी हेल्थ की दृष्टि से। फॉर एग्जांपल, अगर हम मान लीजिए, वो सभी पे लागू होता है, ऐसा नहीं कि किसी कारखाने में भी है। अगर आप घर में पढ़ रहे हैं या किसी कारखाने में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे कितनी लाइट होनी चाहिए आपको पढ़ने के लिए या काम करने के लिए। पता चला कि वहाँ पे लाइट प्रॉपर नहीं है तो आपके एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी तरीके से वेंटिलेशन है। जब आप काम करते हैं तो आपको एक शुद्ध वायु की ज़रूरत पड़ती है। वर्क प्लेस में अगर आपके पास मान लीजिए वेल्डिंग का काम है, ऐसा काम कर रहे हैं और अगर वहाँ पर एयर सर्कुलेट नहीं हो रही है तो नेचुरली जो केमिकल्स हैं, जो फ्यूम्स हैं, वो आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होंगी। तो उसके लिए क्या है कि वो सब वहाँ से डिस्पोज ऑफ होती रहें, वहाँ से निकलती रहें, फ्रेश एयर का सर्कुलेशन हो। ऐसे ही आप जाइए तो पानी का है। पानी अगर आप चाहे घर में हो चाहे फैक्ट्री में हो, आपका पीने का पानी अच्छा नहीं है, गंदा पानी नहीं है, तो आपको तरह तरह की बीमारियां हो जाएंगी। इसी तरीके से टॉयलेट्स का है, हर जगह हाइजीन चाहिए। तो अगर हमारा सारा वातावरण सुरक्षित है, कार्यस्थल सुरक्षित है, तो वो हमारा शरीर भी उससे सुरक्षित रहेगा। तो इस तरीके से हम अपने शरीर को सुरक्षित रखते हैं एक अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट करके।
डॉक्टर साहब, रिस्क असेसमेंट पे नेशनल सेफ्टी काउंसिल कैसे काम करता है?
इसमें रिस्क असेसमेंट ये है, बेसिकली क्या होता है, जब फर्स्ट जो स्टार्टअप होता है वो होता है हमें हैजार्ड आइडेंटिफिकेशन। तो अगर आप इसको सिंपल वर्ड्स में समझना चाहते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन अपने से होना चाहिए, what can go wrong.
क्या गलत हो सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हैजार्ड आइडेंटिफिकेशन। हैजार्ड आइडेंटिफिकेशन का मतलब क्या हो गया, जैसे इलेक्ट्रिकल फायर है, इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, तो इलेक्ट्रिसिटी से जो शॉक लगता है ये हैजार्ड हो गया। उसके बाद आता है आपका कि जो हैजार्ड आइडेंटिफिकेशन जब हो जाता है, what are the risk associated, risk associated क्या है उससे, then effects and consequences, what are the effects and consequences, अगर वो होता है तो उससे क्या इफेक्ट होगा और क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। उसमें क्या होता है, बहुत सी चीज़ों में क्या होता है कि बहुत इंसिडेंट तो हो जाएगा बट उसमें जान मान की हानि नहीं होगी उतनी, बट इंसिडेंट बहुत सीवियर है। और बहुत से इंसिडेंट होते हैं जिनमें जान मान की हानि होती है, हानि होती है, बट होते बहुत रिमोट हैं, मतलब आपके लाइफ टाइम सौ साल में एक बार हुआ। जैसे आपका भोपाल इंसिडेंट आप देख लीजिए, तो उसमें बहुत सी लेयर्स जो थी सेफ्टी की वो बाईपास होती चली गई। बाईपास होने से जब सब चीज़ें एक साथ एक्यूमुलेट हुई, उसके बाद वो एक इंसिडेंट बना। ऐसी उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन होना चाहिए कि वो जो रिस्क है इज इट एक्सेप्टेबल, क्योंकि रिस्क की एक पर, परिभाषा होती है कि हर आदमी का अपना एक सिस्टम होता है एक्सेप्टेंस का। मेरा है, मेरी नॉलेज अच्छी है, मैं अपने एरिया में ज़्यादा करता हूँ, मेरा जो कैलकुलेटिव रिस्क डाइजेस्टिव सिस्टम है वो डिफरेंट है, एक लेमैन का है उसका डिफरेंट है। इलेक्ट्रिसिटी के बारे में मुझे पता है, मैं मुझे पता है कि इसके अंदर क्या हैजार्ड है, क्या रिस्क एसोसिएटेड और क्या उसका कॉन्सिक्वेंस होगा। जैसे फॉर एग्जांपल 240 वोल्ट्स की सप्लाई है, 11 केवी की सप्लाई है, 33 केवी की सप्लाई है, बट 33 केवी की सप्लाई को आप 240 वोल्ट्स की सप्लाई की तरह नहीं समझ सकते। बट एज ए लेमैन उसके लिए क्या है, उसके लिए बिजली बिजली है। आपने देखा होगा लंगर लगाते हैं लोग, कर देते हैं, 11 केवी पे करते हैं, इंसिडेंट होते हैं। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि अगर रिस्क एक्सेप्टेबल नहीं है तो what is our safety management, मतलब हमारा रिस्क मैनेजमेंट अप्रोच क्या है, वी आर प्रिपेयर्ड और नॉट। जैसे आप सिंह साहब ने बोला मॉक ड्रिल करते हैं, मॉक ड्रिल किस लिए करते हैं, उसके लिए हमें पता है कि हैजार्ड ये है, इससे रिलेटेड ये रिस्क है, इससे रिलेटेड ये कॉन्सिक्वेंसेज हैं, और उस कॉन्सिक्वेंसेज जैसे आपका ये UTTARAKHAND है, ये आपका हाई अर्थक्वेक जोन है, तो ये एक कॉन्सिक्वेंस है सीवियर। अब कॉन्सिक्वेंस क्या आ सकता है, अर्थक्वेक भी आया, उसी समय आपका वर्स्ट केमिकल सिनेरियो भी हो गया, तो ये जो कॉन्सिक्वेंस हुआ इसके लिए आर वी प्रिपेयर्ड, तो उसके लिए वो एक्सरसाइज है।
केमिकल तरीका।
तो उसके लिए आपको क्या है, emergency plan, are you having a emergency plan? तो that is a last and final question कि we are also prepared for the worst scenario. तो जब आप उसका अप्रोच वहाँ वर्स्ट वर्स्ट सिनेरियो के लिए रहती है, देन तब आप किसी भी सिचुएशन को इजीली हैंडल कर सकते हैं विद मिनिमम लॉस।
बिल्कुल, अगर इन चीज़ों पर काम किया जा सकता है तो बहुत हद तक खुद को सुरक्षित रखा जा सकता है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए और बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां आपने दी, हमारे दर्शकों को बेहद काम आएंगी। बहुत शुक्रिया आपका। तो सरोकार के इस अंक में मेरे साथ इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।